हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel Vastu Sapne Aur Bhavishya में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सपने में कंप्युटर या लैपटॉप को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। सपने में कंप्युटर देखना बताता है कि भविष्य में आपको अपने कार्यों को पूरा करने के लिए या अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए और अधिक मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आप सफल होंगे। सपने में अपने आप को कंप्युटर या लैपटॉप पर काम करते हुए देखना आने वाले समय में कार्यों की अधिकता और थकान का संकेत देता है। साथ ही यह सपना लक्ष्यों तथा उद्देश्यों के पूरा होने और सफलता मिलने की ओर भी इशारा करता है। इसी क्रम में अपने आप को कंप्युटर में गेम खेलते हुए देखना मित्रों के साथ संबंध खराब होने और जीवन में अस्थिरता और असंतुलन को बताता है। सपने में कंप्युटर बंद हो जाए या काम नहीं कर रहा है या कंप्युटर की स्क्रीन टूटी हुई है तो यह सपना आने वाले समय में कठिनाई, रुकावट, परेशानी, कार्यों के पूरा नहीं होने और आपके अंदर असमंजस की स्थिति का प्रतीक होता है। सपने में कंप्युटर में वायरस आना या कंप्युटर हैक हो गया है तो यह सपना जीवन में नकारात्मकता, असंतुलन और किसी ऐसी स्थिति को बताता है जो आपके नियंत्रण से बाहर होगी। सपने में कीबोर्ड या माउस देखना भविष्य में मान सम्मान के बढ़ने, किसी नए पद की प्राप्ति, उन्नति, तरक्की और आपका अपने जीवन पर पूरी तरह नियंत्रण होने की ओर इशारा करता है। सपने में अपने आप को लैपटॉप या कंप्युटर खरीदते हुए देखना कार्य क्षेत्र में किसी तरह के बदलाव के होने, नए अवसरों के मिलने, सुख समृद्धि, आर्थिक स्थिति के अच्छा होने, तरक्की और नए पद की प्राप्ति का संकेत देता है। सपने में कंप्युटर या लैपटॉप खोना आने वाले समय में मानसिक चिंता, परेशानी, कार्य क्षेत्र में किसी समस्या के आने, जीवन में दोबारा से शुरुआत करने और आपके अंदर के डर की ओर इशारा करता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe जरूर कीजिए।